नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics KHOONI ANGOOTHI PART 3। दस मिनट बाद वह उस जगह से जहां म्यूजियम वाला तहखाना था। राजा तथा अनीता के बीच आंखों ही आंखों में कुछ इशारा हुआ। फिर वे बाज की तरह उन गार्डों पर झपट पड़े। उनकी फुर्ती के सामने दोनों गार्डों को संभलने का भी अवसर नहीं मिला। उन गार्डों को बेहोश होने में अधिक देर नहीं लगी। जब रास्ता साफ था, राजा ने दरवाजे के बगल में लगा एक बटन दबाया। दरवाजा खुल गया। वह दरवाजा एक लिफ्ट था। अनीता व राजा उस लिफ्ट में सवार हो गए। लिफ्ट ने उन्हें निर्विघ्न तहखाने में पहुंचा दिया, जहां पुरानी और दुर्लभ वस्तुओं का भंडार मौजूद था। सामने ही वो विशाल सेफ थी जिसमें वह कीमती अंगूठी रखी हुई थी। यही वो सेफ है जिसे तुम्हें खोलना है। हम्म, चल बेटा राजा, आज तेरे फन की परीक्षा है। अगले पल राजा उस सेफ पर अपनी उंगलियों का चमत्कार दिखाने लगा। अनीता का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। पता नहीं राजा यह सेफ खुलेगी भी अथवा नहीं। हे ईश्वर, राजा की मदद करना। दस मिनट बाद सहसा राजा उछल पड़ा। खुल गई। ओह, वेरी गुड राजा, thanks God. Safe में बेशकीमती सामान भरा पड़ा था। उसमें से राजा को वह अंगूठी तलाश करने में ज़्यादा देर नहीं लगी। यही है वह अंगूठी। बस मिस्टर राजा, यह अंगूठी मेरे हवाले कर दो और खुद मरने के लिए तैयार हो जाओ। राजा बुरी तरह चौंक कर अनीता की तरफ पलटा। यह तुम क्या कर रही हो? कहीं तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है? मेरा दिमाग तो ठीक है राजा, मगर मैं अपने बॉस के आदेश का पालन कर रही हूँ। ब्रिगेंजा का हुक्म था कि अंगूठी हाथ आते ही मैं तुम्हें शूट कर दूँ। ओह, मगर शायद तुम यह भूल गई कि मुझे जान से मारकर तुम यहाँ से निकलोगी कैसे? अतः मूर्खता भरी बात मत करो अनीता, पहले यहाँ से निकलने की सोचो। इस बात का फैसला तो हम बाद में भी कर लेंगे। अनीता सोच में पड़ गई। राजा ठीक कह रहा था, वह अकेली उस किले से नहीं निकल सकती थी। तुम मुझे धोखा देने की कोशिश तो नहीं करोगे? बेफिक्र रहो, मैं तुम्हारे बॉस ब्रिगेंजा की तरह कमीना नहीं हूँ। आओ मेरे साथ। कुछ सोचकर अनीता ने रिवॉल्वर वापस रखा और राजा के पीछे लपकी। वह दोनों लिफ्ट द्वारा बाहर निकले, किंतु राहदारी में कदम रखते ही राजा की दृष्टि एक गार्ड पर पड़ी जो उन पर फायर करने वाला था। उसके निशाने पर अनीता थी। धाएं! अनीता बचो! राजा की फुर्ती के कारण अनीता तो बच गई, किंतु उस गार्ड की गोली राजा के बाजू में जा धंसी। आ! फिर अनीता ने फुर्ती से रिवॉल्वर निकाला और उस गार्ड को शूट कर दिया। धाएं! हाय! उफ! इसने अपनी जान पर खेलकर मेरी जान बचाई है और मैं उल्टा इसी की जान लेना चाहती थी। तुम ठीक तो हो राजा? मेरी चिंता मत करो, जल्दी चलो। गोलियों की आवाज़ सुनकर पहरेदार इधर ही आ रहे होंगे। हमें फौरन अभय सिंह को अपने कब्जे में करना होगा, क्योंकि अब वही हमें यहाँ से निकाल सकता है। फिर अन्य गार्डों को रास्ते से हटाते हुए उन्हें अभय सिंह का बेडरूम तलाश करने में ज़्यादा देर नहीं लगी। बेडरूम के बाहर एक गार्ड पहरा दे रहा था, जिसे बेहोश करना ज़्यादा मुश्किल नहीं हुआ। फिर वह दोनों बेडरूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गए।
अगले पल अनीता ने आगे बढ़कर गन अभय सिंह के सीने पर टिका दी। अभय सिंह बुरी तरह हड़बड़ाकर जाग गया। तो तुम कोई भी गलत हरकत करने की कोशिश मत करना अभय सिंह, वरना मैं तुम्हारा सीना छलनी करके रख दूंगी। लेकिन तुम लोग तो कैद खाने में बंद थे, फिर? हमें दुनिया की कोई दीवार अपने दायरे में कैद करके नहीं रख सकती अभय सिंह, हम जब चाहते हैं आज़ाद हो जाते हैं। सुनो, तुम्हारी जिंदगी अब इसी बात पर निर्भर करती है कि तुम चुपचाप हमारे साथ चलो और हमें अपने इस किले से सुरक्षित बाहर निकाल दो। नहीं, जिद मत करो अभय सिंह, वरना बेमौत मारे जाओगे। हमें तो मरना ही है, लेकिन हम तुम्हें भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। जब मौत सामने खड़ी हो तो अच्छे अच्छों के छक्के छूट जाते हैं। यही हाल अभय सिंह का भी हुआ। मजबूरी में उसे राजा और अनीता का आदेश मानना ही पड़ा। फिर वे लोग किले के विशाल आंगन में पहुंचे। अरे वो देखो, उन लोगों ने राजा साहब को कवर कर रखा है। फिर पलक झपकते ही दर्जनों गार्डों ने राजा व अनीता को घेर लिया। ए, राजा साहब को छोड़ दो, वरना तुम दोनों के जिस्म गोलियों से छलनी कर दिए जाएंगे। भूल कर भी ऐसी बेवकूफ़ी मत कर बैठना बेटे, अन्यथा हमसे पहले तुम्हारे राजा साहब की जान जाएगी। तभी अनीता गुर्राई, अभय सिंह, अपने आदमियों से कहो कि वे हथियार फेंक दे, फेंक दो हथियार। अभय सिंह के आदेश का पालन करते हुए उसके सभी गार्डों ने हथियार फेंक दिए। राजा और अनीता अभय सिंह को कवर किए वैन की तरफ बढ़े। सभी गार्ड बुतों की तरह खड़े उन्हें जाते हुए देख रहे थे। चलो। राजा ने ड्राइवर की सीट संभालते हुए वैन स्टार्ट कर दी। तब तक अनीता अभय सिंह को कवर करके पिछली सीट पर बैठ चुकी थी। वैन आगे बढ़ी। किले का विशाल फाटक बंद था। अपने आदमियों से कहो फाटक खोल दे। अभय सिंह ने आदेश का पालन किया। फाटक खोल दो। अभय सिंह के आदेश का पालन हुआ। तुरंत ही किले का फाटक खोल दिया गया। वैन तीर की गति से फाटक पार करती चली गई। कोई हमारा पीछा करने की कोशिश न करे, वरना तुम्हारे मालिक को अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। अतः किसी ने भी वैन का पीछा करने की कोशिश नहीं की। राजा वैन को फुल स्पीड से दौड़ा रहा था। विक्रमगढ़ पार हो गया, लेकिन उसने कहीं वैन नहीं रोकी। करीब एक घंटे बाद राजा ने एक जंगल में वैन रोकी। हिज हाइनेस को यहाँ उतार दो अनीता। यहाँ जंगल में? अभय सिंह ने हमें अपने कैद खाने में मेहमान बनाया था, इसका उसे कम से कम कुछ तो सबक मिलना ही चाहिए। ओह। फिर अनीता ने अभय सिंह को उस सुनसान सड़क पर उतार दिया। Bye bye. अरे सुनो तो, मुझे इस जंगल में छोड़कर तुम लोग कहाँ जा रहे हो? तदुपरांत राजा ने भी एक अन्य शहर के करीब वह वैन छोड़ दी और दोनों पैदल ही उस शहर के रेलवे स्टेशन पहुंचे और वहां से ट्रेन पकड़कर अपने शहर वापस लौट आए। फिर उसी वक्त राजा अनीता के साथ ब्रिगेंजा से मिलने पहुंचा। Hello boss. Welcome Raja, welcome Anita. मुझे मालूम था कि तुम लोग जल्दी ही अपना काम खत्म करके वापस लौटोगे। सुनाओ, तुम लोग वह अंगूठी ले आए?
अंगूठी इस वक्त मेरे पास है। वादे के मुताबिक मुझे पचास लाख रुपया दो और अंगूठी ले लो। रुपए भी मिल जाएंगे, लेकिन पहले अंगूठी तो दिखाओ कि वह असली भी है या नहीं। मैं सांप पर भरोसा नहीं किया करता ब्रिगेंजा, पता नहीं वो कब डस ले। खैर, यह देखो, यही है वह अंगूठी। अब अच्छी तरह परख लो कि अंगूठी असली है या नहीं। वंडरफुल, यह तो वही अंगूठी है जिसके मुझे डॉन से एक करोड़ डॉलर मिलने हैं। और तभी ब्रिगेंजा ने अपना वास्तविक रूप दिखाते हुए जेब से फुर्ती से रिवॉल्वर निकाला और उसे राजा पर तान दिया। हा हा हा, तुम्हें पचास लाख रुपए तो नहीं, लेकिन इनाम में इस रिवॉल्वर के चैम्बर में भरी सारी गोलियां जरूर मिलेंगी राजा। ओह, तो आखिर तुम अपनी असलियत पर उतर ही आए। मेरा नाम ब्रिगेंजा है राजा, और मेरे हाथों ने आज तक लोगों से सिर्फ छीनना ही सीखा है। फिर तुम्हें मैं पचास लाख रुपया भला कैसे दे सकता हूँ? अब तुम यह बताओ कि सीधी तरह अंगूठी मेरे हवाले कर रहे हो या उसे मुझे तुम्हारी लाश की उंगली से ही उतारना पड़ेगा। तभी अनीता आगे बढ़ी। ठहरो बॉस, क्या बात है? राजा मेरा शिकार है। आपने मुझे इसे गोली मार देने का हुक्म दिया था, लेकिन रास्ते में मुझे इसका मौका नहीं लग सका। अब मैं अपना वह अधूरा काम अपने हाथों ही पूरा करना चाहती हूँ। ओह, लाइए रिवॉल्वर मुझे दीजिए, मैं वह अंगूठी इसकी लाश से भी हासिल कर सकती हूँ। फिर इसे जिंदा रखने से क्या फ़ायदा? तुम ठीक कह रही हो। किंतु रिवॉल्वर हाथ में आते ही अनीता ने उसे ब्रिगेंजा के सीने पर तान दिया। बस मिस्टर डेविड ब्रिगेंजा, तुम्हारा खेल अब खत्म हुआ। तुम्हारी बेहतरी अब इसी में है कि अपने हाथ ऊपर उठा लो। अ, अनीता, तुम? हाँ ब्रिगेंजा, वो अनीता मर चुकी है जो तुम्हारे इशारों की गुलाम हुआ करती थी। इस समय जो अनीता तुम्हारे सामने खड़ी है वो उसका नया जन्म है जो राजा से प्यार करती है। जानते हो क्यों? क्योंकि राजा ने यह जानते हुए भी कि मैं उसकी दुश्मन हूँ, मेरे हिस्से की गोली अपने ऊपर झेलकर मुझे नया जन्म दिया है, मेरी जान बचाई है। तुम मुझसे दुश्मनी मोल लेकर अच्छा नहीं कर रही हो अनीता। तुम्हें मालूम है कि मैं कितना खतरनाक आदमी हूँ। अपने दुश्मन को मैं कुत्तों की मौत देता हूँ। कहते हुए ब्रिगेंजा ने धोखे से अनीता पर छलांग लगानी चाहिए। शायद अनीता धोखा भी खा जाती, लेकिन तभी राजा ने ब्रिगेंजा पर छलांग लगा दी। खुद को ज़्यादा चालाक समझने वाला शिकारी अक्सर अपने ही जाल में फंस जाता है ब्रिगेंजा। इस समय वही तेरे साथ भी हुआ है। ढिशुम। दूसरी तरफ अनीता ने लपक कर फोन का रिसीवर उठा लिया और किसी के नंबर डायल करने लगी। फिर संबंध मिलते ही बोली, हेलो पुलिस स्टेशन, अगर आप एक अंतर्राष्ट्रीय अपराधी को गिरफ्तार करना चाहते हैं तो मेरे बताए पते पर फौरन पहुंचिए। लेकिन आप कौन बोल रही हैं? प्लीज़ सवालों में वक्त बर्बाद मत कीजिए, आपके हर सवाल का जवाब आपको यहीं पहुंचकर मिल जाएगा। फिर जब अनीता ने पुलिस को सूचना देकर रिसीवर रखा तो राजा ब्रिगेंजा को बेहोश कर चुका था। मैंने पुलिस को खबर कर दी है राजा।
मुझे मालूम है अनीता कि अब मुझे क्या करना है। कुछ देर बाद ही इंस्पेक्टर त्यागी पुलिस दल के साथ वहां पहुंच गया। यह अंतर्राष्ट्रीय मुजरिम डेविड ब्रिगेंजा है इंस्पेक्टर साहब, जिसकी तलाश इंटरपोल पुलिस को भी है। और मैं आपका मुजरिम राजा हूँ, जिसने आपके पुलिस डिपार्टमेंट को बहुत परेशान किया है। मैं चाहता तो आज भी यहाँ से भाग सकता था, लेकिन मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया, क्योंकि अब मैं कानून द्वारा दी हुई सज़ा भुगतकर शराफत की ज़िंदगी बिताना चाहता हूँ। मुझे तुमसे पूरी हमदर्दी है राजा, और मैं अदालत से सिफारिश करूँगा कि वह तुम्हें कम से कम सज़ा दे। साथ ही राजा ने वह अंगूठी भी त्यागी के हवाले कर दी। अच्छा अनीता, विदा। जाओ राजा, लेकिन एक बात याद रखना, तुम जब भी जेल से छूटोगे मैं तुम्हें तुम्हारा इंतज़ार करती मिलूंगी। अदालत ने राजा को उसके जुर्मों के बदले सिर्फ दो साल की सज़ा दी। वह सज़ा काटकर जब राजा जेल से बाहर निकला तो बिल्कुल बदल चुका था और जेल के बाहर वास्तव में अनीता उसका इंतज़ार कर रही थी। ओह तुम, मैंने तुमसे वायदा किया था ना कि मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगी, और आज तक मैंने वही किया है। राजा ने अनीता से शादी कर ली और वे दोनों सुखपूर्वक रहने लगे। आज राजा एक होटल चलाता है और ईमानदारी की रोटी कमाता है। वह यह भूल चुका है कि वह कभी एक नामी चोर भी था। हेलो राजा, कैसे हो? बस आपकी दुआ है इंस्पेक्टर साहब, आइए तशरीफ़ लाइए, राजा के होटल में आपका स्वागत है। तो यह थी manojcomics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।